उलट रंगी बोतल की जो नाजनीन थी, कफन खींचने को वह तेरा खड़ी थी। यानी कि जिस माशूक से हम प्याला हुए, हम निवाला हुए, वही धोखा देगी। नमस्कार दोस्तों, आपको ऊपर बताए मजमून से ही आज के टॉपिक का पता लग गया होगा। आज बात करेंगे शनि भाव नंबर सात के फल पर। इस भाव में बैठे शनि को कलम विधाता कहकर पुकारा गया है, जो अपनी किस्मत की बुनियाद खुद बनाता है, खुद लिखता है। शनि यहाँ पर इंसान को बेहद चालाक, सुंदर, दीर्घायु बनाता है और अगर शुक्र भी नेक हो तो कुंडली में शनि अब सात गुना नेक असर देगा। ऐसा इंसान उड़ती चिड़िया के पर गिन लेता है, खास करके जब इसके शरीर में एक भी, एक ही मुसाम से दो बाल निकल रहे हों। शनि सात वाले इंसान से दोस्ती करना हमेशा नेक फल देता है। शनि यहाँ पर शुक्र के घर में है और ये भाव लाइफ पार्टनर का भी है और बिजनेस पार्टनरशिप का भी। इसलिए यहाँ पर अमूमन मेरा अनुभव रहा है कि इस इंसान का जीवन साथी आयु में कभी-कभी इससे अधिक बड़ा या अधिक छोटा या फिर देखने में जो बड़ा लगे, हो सकता है उम्र में बड़ा ना हो, ऐसा दिखेगा। और यही हालात बिजनेस पार्टनरशिप में भी होगी। अमूमन मेरी एक सलाह रहती है इस इंसान को कि पार्टनरशिप हमेशा सावधानी से करनी चाहिए, अव्वल तो करनी ही नहीं चाहिए। शुक्र का इस भाव पर आधिपत्य है और शुक्र को जमीनी सफ़र का मालिक भी कहा जाता है, इसलिए ऐसे जातक को सफ़र भी अधिक करने पड़ते हैं। लेकिन अक्सर ऐसा देखने को मिलता है दोस्तों कि शनि इस भाव में अक्सर नेक फल अधिक देता है, पर लाल किताब में ऐसे इंसान को एक हिदायत दी गई है, वह यह है कि ऐसे इंसान को मकान खुद नहीं बनाना चाहिए, बल्कि बना बनाया मकान ही खरीदना चाहिए। अगर भूल कर भी इसने अपना मकान बना लिया तो फिर ज़्यादातर ये देखने में आया है कि मकान बनाने के बाद आर्थिक तंगी का सामना करना पड़ सकता है। अगर ऐसा हुआ तो ऐसे इंसान को अपने पुराने मकान की, पुश्तैनी मकान की दहलीज लाकर उस मकान में स्थापित करनी चाहिए जिस मकान को उसने अभी अभी नया बनाया है।
इससे Shani अपना नेक फल देना शुरू कर देता है और बुजुर्गों का आशीर्वाद भी मिलता है। परंतु अगर बना बनाया मकान खरीदे और आर्थिक तंगी ऐसे इंसान को फिर शायद ही देखने को मिलेगी, और अगर खुद मकान बना लिया तो अपनी स्ट्रगल नए सिरे से शुरू करनी पड़ेगी। दोस्तों, मैं आपको एक और महत्वपूर्ण बात बताना चाहता हूँ कि इस इंसान का अगर पहला भाव खाली हो तो ऐसे इंसान को अपने वजन का दसवां हिस्सा कम से कम शहद का जरूर घर में रखना चाहिए, नहीं तो पोता आते आते यानी इसकी औलाद की औलाद होने तक इसकी सारी जन धन दौलत जायदाद सब तबाह हो जाएगी या मिट्टी हो जाएगी। इसलिए अगर इसने मंगल कायम किया तो फिर ऐसा नहीं होगा। ज़्यादातर ऐसा इंसान जिसका Shani सातवें हो वह विदेश में बसने का सपना जरूर देखता है और पीआर का सपना संजोए हुए विदेश चला जाता है और पीआर लेने के लिए कभी-कभी अपने से बड़ी या उम्र में बड़ी या किसी तरह की कोई डाइवोर्स लेडी से शादी भी कर लेता है और इसको उससे पीआर मिल भी जाती है। हाँ, एक खास बात जो मैं यहाँ पर आपको ये बताना चाहूँगा कि अगर ऐसे इंसान ने बिना शादी किए किसी लड़की के साथ संबंध बना लिए, यानी उसके साथ ये हम बिस्तर या हम प्याला हो जाता है, तो फिर ऐसे इंसान को वही लड़की या वही औरत बहुत बड़ा धोखा भी देती है। और ऐसा मैंने एक नहीं कई अनेकों कुंडलियों में योग देखा है, जिसकी वजह से नामोशी, बेइज्जती या फाइनेंशियल क्राइसिस देखने को मिलते हैं। दोस्तों, कुछ ऐसे योग भी Shani यहाँ पर आके बनाता है कि Shani अगर भाव नंबर सात में हो और उसी समय दूसरे ग्रहों की स्थिति कैसी है, वैसी ही कुंडली के अंदर ऐसे इंसान की नेक तबीयत और मंदी तबीयत गिनी जाएगी। ऐसे इंसान को अक्सर Shani कभी भी दौलत की तंगी नहीं देता है, परंतु अगर ऐसा इंसान की कुंडली में मंगल बद हुआ तो ऐसे इंसान को हथियार से डर हमेशा बना रहेगा, लड़ाई झगड़े से या कोर्ट कचहरी से ऐसे नुकसान हो सकते हैं और ख़ास करके 27 साल तक तो ये योग बहुत बनते हैं। इसी तरह से अगर बुध 11 हुआ तो ये इंसान अपने इलाके का नामी इंसान होगा, रईस इंसान होगा।
मगर यही बुध अगर भाव नंबर एक में हुआ तो ऐसे इंसान की मौत का कारण सर पे चोट का एक रीज़न होता है जिसकी वजह से बनती है, या फिर सर कटने से होती देखिए। दोस्तों, ऐसे अनेक योग है। अगर समय का अभाव ना होता तो मैं आपको पूरी जानकारी और विस्तार से देता, लेकिन आप अधिक जानकारी के लिए हमसे अपॉइंटमेंट लेकर भी बात कर सकते हैं। हम इस पर पर्सनलाइज कुंडली के ऊपर विश्लेषण करने की आ, आपके साथ आ, कोशिश करते हैं ताकि आपको उसका पूरा उत्तर मिले। अब बात करते हैं कि क्या उपाय ऐसे इंसान को करने चाहिए। Shani सात में अगर पहले भाव में कोई ग्रह ना हो तो ऐसे इंसान को घर में शहद कम से कम अपने वजन का दसवां हिस्सा रखना चाहिए। ऐसे इंसान को अपनी औरत के बालों में सोने का क्लिप लगाना बेहद नेक देगा। इसी तरह मंगल बद से बचने के लिए सफ़ेद सुरमा आंखों में डालना फ़ायदेमंद रहेगा। इससे किसी तरह के जो कोर्ट कचहरी के केसेस हैं उनमें हल करने की आपको आसानी मिलेगी और आराम मिलेगा। काली गाय की सेवा करनी बहुत नेक फल देती है ऐसे इंसान को। अब बात करते हैं किस तरह का कारोबार ऐसे इंसान को करना चाहिए। दोस्तों, Shani पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स का, पेट्रोल का, अल्कोहल का भी रिप्रेजेंटेशन करता है, इसलिए ऐसे इंसान को पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स के, पेट्रोल पंप आदि, मोबिल ऑयल आदि के काम करने चाहिए। हैवी मशीनरी के काम फ़ायदा देते हैं। आई ग्लासेस के काम, कॉन्टैक्ट लेंसेज के काम भी नफ़ा देंगे। अगर ऐसा इंसान कोई बार या क्लब चला रहा है तो भी उसको फ़ायदा ही मिलेगा। इसी तरह मसालों के काम, जानवरों के काम या फिर किसी भी प्रकार के तेल के काम ऐसे इंसान को फ़ायदा देते हैं। दोस्तों, Shani महाराज अपना एक चक्कर बारह राशियों के अंदर तीस साल में पूरा करते हैं और लगभग ढाई साल वह एक राशि में रहते हैं और फिर उसके बाद दूसरी राशि में जाते हैं। आपकी ज़िंदगी के पाप और पुण्य का हिसाब भी Shani महाराज करते हैं। अगर Shani के अगर किसी तरह से कोर्ट कचहरी में आपको दिक्कत आ रही है तो हो सकता है वह भी आपको Shani महाराज की वजह से ही हो रहा हो। ऐसे इंसान को Shani को ठीक करने के लिए हम आंख से अंधे लोगों को, मजदूर लोगों को या जो हैवी मशीनरी आदि के अंदर लेबर क्लास लोग होते हैं उन लोगों को भी हम देखते हैं। आपके शरीर में किसी प्रकार की सर्जरी या किसी प्रकार की इन्फेक्शन को भी Shani से ही देखा जाता है और उसी से उपाय करवाया जाता है। Shani सबसे ज़्यादा आपके मकान के ऊपर नेक या मंदे फल देते हैं। आपको किस आयु में मकान बनाना चाहिए, किस दिशा में मकान बनाना चाहिए या क्या गलतियां आपको भूल कर भी नहीं करनी चाहिए, इसका उल्लेख बहुत विस्तार से दिया गया है लाल किताब में। आप इन सभी बातों का विश्लेषण किसी अच्छे लाल किताब के ज्योतिषी से करवा सकते हैं या हमसे संपर्क करके अपॉइंटमेंट लेकर मिल सकते हैं। हम आपको इसका उचित मार्गदर्शन जरूर करेंगे। दोस्तों, मैं अपने इस YouTube चैनल पे अलग-अलग ग्रहों और विषयों पे अपनी कुंडली की कोई ना, आपकी कुंडली के एनालिसिस के ऊपर कोई ना कोई पोस्ट डालता रहता हूँ। आशा करता हूँ आपको ये पसंद आएगी। अपना प्यार और मोहब्बत बनाए रखिए। जल्दी मिलेंगे नए एपिसोड में। धन्यवाद।